हेलो फ्रेंड, मैं अंकित और आज हम सीखेंगे व्यू मेनू। तो आइए सीखते हैं। व्यू मेनू में सबसे फर्स्ट ऑप्शन है जूम इन। जूम इन मतलब क्या होता है कि हमारा जो पेज है वो बड़ा होते चल जाएगा, और जूम आउट से क्या होगा कि हमारा पेज छोटा होते जाएगा। जूम इन से क्या होगा, पेज बड़ा होगा। इसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल के साथ page up button. Page up करेंगे तो मेरा पेज बड़ा होगा, पेज डाउन करेंगे तो पेज छोटा होगा। यहाँ पे भी दिया हुआ है, आप यहाँ से भी कर सकते हैं कॉर्नर में प्लस और माइनस। उसके बाद हमको पेज को एग्जैक्ट हंड्रेड परसेंट रखना है तो कैसे रखेंगे, जैसे मेरा फाइव हंड्रेड परसेंट हो गया, एग्जैक्ट हंड्रेड परसेंट करना है तो डायरेक्ट हम यहाँ पे जैसे क्लिक कर देंगे तो मेरा हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। उसके बाद हमें पेंट में रूलर लाना है तो कैसे लाएंगे, तो रूलर लाने के लिए मुझे यहाँ पे टिक करना होगा, हमारा रूलर आ जाएगा। ग्रिड लाना है, ग्रिड लाइन, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे ग्रिड लाइन आ जाएगा। टिक हटाएंगे तो हट जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या है, स्टेटस बार। स्टेटस बार आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे नीचे में एक लाइन है, इसे बोलते हैं स्टेटस बार। ये मुझे नहीं चाहिए तो हम इस पर टिक हटा देंगे तो मेरा क्या हो जाएगा, वो स्टेट, स्टेटस बार हट जाएगा। उसके बाद क्या है, फुल स्क्रीन। फुल स्क्रीन क्या होता है, जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो हम कोई भी पिक्चर बनाएंगे तो वो मेरा फुल स्क्रीन में हम यहाँ से देख सकते हैं। फिर डबल क्लिक करेंगे, ठीक हो जाएगा। अब सीखेंगे हम लोग थंबनेल। थंबनेल क्या होता है, थंबनेल पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे एक ऑप्शन खुल जाता है। यहाँ पे हम जो भी बनाएंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे एक स्टार ड्रॉ करता हूँ, जो भी हम यहाँ पे स्टार करेंगे, जो भी हम ड्रॉ करेंगे तो हमारा यहाँ थंबनेल में दिखेगा। थंबनेल का हम साइज बड़ा छोटा कर सकते हैं, जितना बड़ा रखना है हम रख सकते हैं। तो हम लोग यहाँ से थंबनेल ला सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे कुछ टूल है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ से हम न्यू ला सकते हैं, ओपन ला सकते हैं, बहुत सारा चीज़ आप ला सकते हैं। आपको हटाना है तो आप हटा भी सकते हैं, टिक सब पर से हटा दीजिए, आपका सारा हट जाएगा, ठीक है। अभी आप देख रहे होंगे यहाँ पे होम मेनू में, अब मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ देखिए show the quick access tool bar above ribbon. जहाँ मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो मेरा क्या होगा, वो जो नीचे में था वो यहाँ ऊपर आ जाएगा। इसे मुझे नीचे करना है तो हम नीचे कर सकते हैं। उसके बाद जैसे इस पर राइट क्लिक करेंगे, मिनिमाइज the ribbon, मेरा जो ये रिबन है बार बार भाग जाएगा। देखिए अभी मैं जैसे ही नीचे क्लिक करूंगा ये भाग जाएगा। मुझे इससे जहाँ सेट कर देना है तो राइट क्लिक करके यहाँ से टिक हटा देंगे तो ये भागेगा नहीं, कोई भी काम होगा तो, ठीक है। उसके बाद मैंने पिछला वीडियो जो बनाया था होम मेनू का, उसमें मेरा टूल्स छूट गया था, तो मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। टूल्स में फर्स्ट ऑप्शन है पेंसिल। पेंसिल से मदद, पेंसिल की मदद से हम कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं। पेंसिल की मदद से हम कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं। मुझे डार्क ड्रॉ करना है तो मैं कंट्रोल प्लस प्रेस करूंगा, पेंसिल का जो निप होता है वो बड़ा हो जाएगा, और पतला करना है तो कंट्रोल माइनस यूज करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, colour with fill with colour. यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, कलर डाल सकते हैं कोई भी शेप में। जैसे कि मैं यहाँ पे एक शेप बनाया, उसके बाद मुझे इसमें कलर डालना है तो मैं यहाँ से कलर चूज करके इसमें डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, टेक्स्ट टूल। यहाँ से हम टेक्स्ट में कुछ लिख सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद क्या है, रबड़, रबड़ से हम मिटा सकते हैं। रबड़ का साइज बड़ा करना है तो कंट्रोल प्लस यूज करेंगे, रबड़ का साइज बड़ा हो जाएगा। छोटा करना है तो कंट्रोल माइनस यूज करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कलर पिकर है, इससे हम कोई भी कलर को एग्जैक्ट कलर ले सकते हैं। तो आइए लेके दिखाते हैं। हम एक यहाँ पे फोटो खोलते हैं, फाइल पे आके ओपन करेंगे और मैं एक फ़ोटो को यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से मैं एक फ़ोटो ओपन कर लेता हूँ। मुझे ये सेम कलर मुझे यहाँ पे चाहिए तो कैसे आएगा, तो कलर पिकर पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सेम कलर क्या होगा मेरा यहाँ पे आ जाएगा। फिर हम इसे हटा लेंगे और यहाँ से मैं पेज बड़ा कर लेता हूँ और सेम कलर जहाँ मुझे इस शेप में डालना है तो मैं यहाँ से लेके डाल सकते हैं। तो आप लोगों ने सीखा कलर पिकर से क्या होता है। उसके बाद क्या है, मैग्नीफायर है। आपको कुछ जूम करके देखना है तो आप राइट क्लिक करके छोटा कर सकते हैं, लेफ्ट क्लिक कर करके बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। मैग्नीफायर का यूज होता है बड़ा छोटा करके देखने के लिए। तो आप लोग टूल सीख गए होंगे। तो हमारा व्यू मेनू खत्म हुआ। तो thank you.